जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने भाई के चैनल CRICDJ में। दोस्तों आज हम किसी मैच के बारे में बात नहीं करेंगे, ना ही किसी मैच से रिलेटेड वीडियो है। जो वीडियो रहेगा ना, ये आजकल जो फैंटेसी में चल रहा है ना, उस चीज़ को बारे में तो मैंने सोचा कि चलो एक वीडियो बना दें, अपने यूजर्स को बता दें कि अभी जो हालिया दिन चल रहे हैं उसमें फैंटेसी में विन करना कितना आसान है या कितना मुश्किल है, उसके बारे में थोड़ा बहुत आपको बता दूँ, डिस्कस करेंगे उसके बारे में। लेकिन पहली बार यूट्यूब चैनल पर आए हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए, सॉरी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, तो वहाँ से आप अगर आप telegram channel ज्वाइन करते हो तो आप सही वाले telegram channel को ज्वाइन कर पाओगे, क्योंकि हमारे नाम से बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं। तो अगर आपको सही चैनल ज्वाइन करना तो आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जो आपको लिंक मिलेगा या आपको हम कमेंट बॉक्स में भी हमारा लिंक प्रोवाइड करा देंगे, तो वहाँ से आप आसानी से हमारा telegram channel ज्वाइन कर सकते हो। दोस्तों 7.4 के हमारा जो ओरिजिनल चैनल है, आप उसमें सब्सक्राइब दिख रहे होंगे। अगर आप सर्च भी करते हो ना अपने टेलीग्राम में तो सिर्फ CRICDJ सर्च करना, जो 7.4 के सब्सक्राइब वाला आपको चैनल दिखेगा वो आपको रियल चैनल दिखेगा। या हम अपने मैच ओपन प्लस रिगी डालते हैं, वीडियो बहुत कम डाल देते हैं क्योंकि इतना टाइम नहीं मिलता मैच की एनालिसिस करने में, वीडियो बनाने में और उसको डालने में, और हम मोस्टली सेलेक्टेड मैच ही प्ले करते हैं। तो अगर आप विनिंग करना चाहते हो या अगर थोड़ा बहुत ट्रस्ट दिखाना चाहते हो तो आप आइए हमारी टीम से कुछ दिन जरूर ट्राई करें। आप ऐसा नहीं कि आज प्ले किया आज सारे लॉस चले गई तो आपने स्किप कर दिया, लेफ्ट कर दिया चैनल को। आप आइए, कम से कम 10 दिन जरूर यहाँ स्टे करें, उसके बाद अगर आपको नहीं लगता कि हाँ यहाँ विनिंग नहीं हो रही है तो आप लीव कर सकते हो। दोस्तों अब बात करें हम, अब जो फैंटेसी का जो एक पैमाना चल रहा है ना, वो कुछ अलग ही लेवल का चल रहा है। वो टाइम गया जब आसानी से विनिंग हो जाती थी फैंटेसी में, हर मेंबर हर एक्सपर्ट की टीम ले आते थे, उस एक्सपर्ट का अगर विनिंग रेशियो अच्छा है, उसकी एनालिसिस अच्छे है तो वो विन कर जाता था। लेकिन अब क्या हुआ, अब फैंटेसी में जब से फरवरी 2023 से जब ये रूल हुआ ना 10-1 का, यानी हम किसी भी टीम के 10 प्लेयर एक टीम के ले सकते हैं और एक टीम हम जो भी कोई वीक हो उसके एक प्लेयर ले सकते हैं। ये जो सिस्टम आया ना, तब से विनिंग चांस वैसे ही लेस हो गए, क्योंकि नॉर्मली हर आदमी या हर मेंबर जो टीम देता है वो 10-1 में देता है, उसके बाद सिर्फ कैप्टन और वीसी पर डिपेंड रहता है। और वो एक प्लेयर जो कमज़ोर टीम का होता है ना, वो भी वही खिलाड़ी लाते हैं कमज़ोर टीम का जो उसका स्टेटस अच्छा हो। जो पहले 7-4 था ना, उसमें क्या कि मिनिमम 4 प्लेयर हमें अपोनेंट टीम के लेने ही पड़ते थे, जिससे कि हम लोगों की थोड़ी विनिंग इंक्रीज हो जाती थी। लेकिन अब क्या, जब हम एक प्लेयर ले रहे हैं तो हम लोग एक प्लेयर वही चूज़ करते हैं जो बैटिंग बॉलिंग करता हो, जो अपनी टीम के लिए अच्छा परफॉर्म करता हो या करता आया हो। तो वैसे ही हमारे विनिंग चांस वहाँ कम हो गए। अब हम बात करते हैं आईपीएल लेवल में। आईपीएल लेवल में क्या होता है कि ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, ना ही आपको फिक्सिंग मिलेगी, ठीक है। इंटरनेशनल जो सीरीज़ें होती है ना, वहाँ आपको फिक्सिंग बहुत कम नज़र आती है, होती नहीं है। लेकिन वहाँ क्या होता है, विनिंग चांस बहुत कम होता है, less than ten percent winning chance होती है, क्योंकि लोग जो अपने फेवरेट प्लेयर को लेके आती हैं, अगर वहाँ सारे एक्सपर्ट या हम लोग थोड़े से भी कप्तान विषय में इधर उधर करें और हमारा दिन ख़राब हुआ तो वहाँ फिर नाइन्टी परसेंट संभावना होती है कि हम वो मैच ईजिली लॉस कर जाएंगे, ठीक है। क्योंकि वहाँ जो प्लेयर होते हैं ना, वो मेंबर सेलेक्ट करते हैं परसेंटेज के वाइज, परसेंटेज वाइज, और वही मेंबर चलते हैं जिनका परसेंट होता है, क्योंकि बहुत सारे मेंबर्स, बहुत सारे लोगों को पता होता है कि कौन सा प्लेयर का क्या स्टेटस। जैसे अभी आरसीबी में देख लो, विराट कोहली खेल रहा है तो सभी को पता है कि विराट कोहली कैसा प्लेयर है। अगर हमने सोचा कि चलो इस ग्राउंड में इसका रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, या हमने इसको ड्रॉप किया है, ड्रॉप नहीं किया, फिर भी के नहीं बनाया, और बाय द वे अगर उसने अच्छा परफॉर्म कर दिया, पचास प्लस भी कर दिया, क्योंकि प्लेयर बहुत अच्छा है, आप खुद जानते हो कि उसकी जो क्लास है, टेम्परामेंट है, कितना सॉलिड है, तो हम इजीली मैच लॉस हो जाएंगे। तो इंटरनेशनल मैच में वैसे ही profit कमाना लगभग तीस परसेंट रहा है कि हम इंटरनेशनल मैच में profit कमा सकते हैं। वो ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, फिक्सिंग के चांस भी बहुत कम है। अब बात करते हैं हम डोमेस्टिक सर्कल में। डोमेस्टिक सर्कल में क्या होता है कि कॉन्टेस्ट पूरी नहीं बढ़ती क्योंकि ट्रैफिक बहुत कम है। मार्केट में कुछ एक्सपर्ट्स ऐसे हैं जो अच्छी खासी टीम देते हैं, लगभग तीन से पाँच एक्सपर्ट की आप मान लो जो अच्छी खासी टीम दे रहे हैं अभी, लेकिन वो जो टीम देते हैं वो रिगी सेलर के किसी भी तरह चलो देते हैं, तो क्या होता है कि उससे क्लेशेस बहुत ज़्यादा होते हैं। और जो ये एक्सपर्ट्स होते हैं ना, इनकी जो टीम आती है ना, वो ऑलमोस्ट कॉमन होती है। इसमें एक या दो प्लेयर का बाई चांस डिफरेंस होता है, जिसमें कैप्टन वीसी का डिफरेंस होता है। इसमें क्या आपका लक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और वही कलेश होता है। अगर हम जीते तो भी कलेश, अपोनेंट अलग वाले जीते तो भी कलेश, और वहाँ रहा रक का लक का काम रहा। क्योंकि इसमें क्या होता है कि जो प्लेयर के स्टेट्स होते हैं ना, कुछ डिफिकल्ट डिफ़िकल्ट होते हैं उनके प्लेयर को स्टेट्स ढूंढना, तो हर किसी को देखो मिलते नहीं है, और जिन एक्सपर्ट्स को मिलते हैं उनकी फिर वो टीम कॉमन होती है क्योंकि वो स्टेट्स बैठ जाते हैं। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखना, ज़रूर सुनना था कि आपको भी अपनी टीम क्रिएट करने में आसानी हो। फिर बात करते हैं जैसे अभी ई सी एस टी टेन चल रहे हैं, ठीक है, ये डीलक्स की टीम ऑलमोस्ट फिक्सिंग चल रही है। हमारे पास पहले ही न्यूज आ गई कि डीलक्स की टीम फिक्स कर रखा है। असम वाले मैच में सब्सिट्यूट सिस्टम बहुत ख़राब है। जिन लोगों ने फिक्स किया है रिसेंटली शुरुआती मैच में देखो जो लोगों ने फिक्स किया था ना तो हम उनसे जीत सकते हैं, आप ना small league जीत सकते हो ना मिनी जीत सकते हो। उन्होंने तो मेगा विन की थी शुरू के मैचों में, अच्छी खासी रैंक उन्होंने हासिल की थी शुरुआती मैचों में। तो यहाँ हम सिर्फ मिनी जीएल ही ट्राई कर सकते हैं असम वाले मैच में। टी टेन में मिनी जीएल ट्राई कर सकते हैं, खुल के हम इन्वेस्ट कर नहीं सकते क्योंकि सारे मैच फिक्स हैं।
आईपीएल वगैरह अगर इनमें फिक्सिंग कम है तो यहाँ विनिंग चांस वैसे ही कम है। अब खुद सोचो इस हिसाब से कि हमारे विनिंग चांस करने के कितने परसेंटेज हैं। आज के टाइम में हर एक्सपर्ट इन प्लेयर के स्टेट्स निकाल सकता है। हर आदमी जो यूट्यूब पर वीडियो डाल रहा है या एज ए नॉर्मल पर्सन की भी अगर आप बात करो तो वो भी प्लेयर के स्टेट्स आसानी से निकाल सकता है, क्योंकि जो मार्केट में ऐप्स है उनसे, गूगल क्रोम से। लेकिन सबसे बड़ी बात रही कि फिक्स की, जो आजकल फिक्स हो रहा है ना, इसमें ना तो आदमी खुल के इन्वेस्ट कर पा रहा है, ना आदमी अपनी विनिंग बना पा रहा है। कोई इन्वेस्ट करे तो भी उसके पीछे उसका डर रहता है, क्या पता ये मैच फिक्स हो, हम कहीं हार ना जाए। तो वर्तमान कंडीशन में अभी के टाइम में फैंटेसी से विन करना बहुत मुश्किल हो गया है। हमारे पास कुछ ऐसे चैनल्स हैं जिसमें फिक्सिंग की न्यूज़ आती है तो हम अपने मेंबर्स को बता देते हैं, और जो फिक्स नहीं होते वो मैच खेलते हैं, उसमें भी विनिंग चांस कम ही है। तो मोस्टली अगर आपको फैंटेसी खेलना है तो आप अपना एक बजट सेट करें कि आपको क्या रखना है, कि दस परसेंट लगाना है वॉलेट का, पाँच परसेंट लगाना है। अगर आपके पास ज़्यादा भी पैसे हैं वॉलेट में फिर भी आप एक बजट सेट करके ही प्ले करें, क्योंकि कौन सा मैच स्वीप हो जाए और कौन सा फिक्स के चलते हमारे हाथ से निकल जाए पता नहीं। क्योंकि आजकल प्लेयर के जो स्टेट्स होते हैं ना, वो सब सब मेंबर्स निकाल ही लेते हैं ऑलमोस्ट। कुछ मेंबर नहीं निकाल पाते, कुछ लोग अपने यूट्यूब चैनल पर डाल देते हैं। लेकिन सबसे बड़ा जो है वो है लक फैक्टर, उसके साथ आपका कैप्टन और वैसी अगर लोगों ने फिक्स किया है तो वो प्लेयर आएगा जिसका परसेंटेज कम है या सब्सिट्यूट में है। तो अभी के टाइम फैंटेसी में विन करना इतना आसान नहीं जितना पहले था। अभी आप अपने जो बजट है उसको एक सिस्टम से, एक तरीके से आप उसको डिस्ट्रीब्यूट करें, उसके बाद आप फैंटेसी खेलें और हर मैच में इक्वल इन्वेस्टमेंट करें। किसी में हाई या किसी में ले मीडियम वगैरह करने की आप ना सोचें, क्योंकि अभी उस लेवल की विनिंग हो, होती नहीं है ना फैंटेसी में, आप खुद को पता होगा। और ऊपर से टीडीएस वगैरह अगर हो भी जाए तो भी टीडीएस खा जाएगा आपका। और नेशनल लेवल के जो मैच होते हैं उनमें विनिंग चांस हाई होती है, तब होती है जब अच्छे प्लेयर के परसेंटेज कम हो। लेकिन क्या होता है, अच्छे प्लेयर के परसेंटेज लास्ट तक ऑटोमेटिक बढ़ जाते हैं, तो वहाँ विनिंग करना वैसे ही मुश्किल हो जाता है। तो आप फैंटेसी खेलना चाहते हो तो तरीके से खेलें, आप एक सिस्टम से खेले, कोई भी मतलब इतना एग्रेसिव ऊपर ना लाए कि आप इसमें हाई इन्वेस्ट कर दो। क्योंकि फैंटेसी में क्या होता है कि अब रन बहुत पड़ने लगे हैं टीमों में। जैसे आप आईपीएल देख लो, आईपीएल में भी एक जो हैदराबाद की टीम है वो ढाई सौ प्लस कर रही है। अब आप कहते हो टी टेन वगैरह फिक्सिंग है, फिक्सिंग है, रन भी बन रहे हैं, लेकिन क्या होता है कि अब जो पिचिंग होती है ना उनमें अब रन हर जगह बन रहे हैं। आप देखो टी टेन देख लो, टी ट्वेंटी देख लो, टेस्ट देख लो, ओडीआई देख लो।
तो आप संभल कर आप प्ले कीजिए फैंटेसी को। अब इतना आसान नहीं रहा जितना पहले था। अगर कोई कहता है कि मैं विनिंग करवा भी दूंगा, फिर भी आप अपना दिमाग से ही इस चीज़ का इस्तेमाल करें और अपना पैसा है, आप अपने पैसे को अपने बजट के अकॉर्डिंग सेट करके उसके बाद आप प्ले करें। अभी के लिए वीडियो इतना ही। telegram channel जरूर ज्वाइन कीजिए, हम वहाँ सेलेक्टेड मैच कवर करते हैं, फिक्सिंग की आपको जो अवेयरनेस है वो हम आपको वहाँ देते हैं। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।